तो चलिए दूसरा क्वेश्चन करते हैं। दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा आप लोगों को। कह रहा कि two forces are such that the sum of their magnitudes is 18 newton and their resultant which has magnitude 12 newton is perpendicular to the smaller force. ठीक है, then magnitude of forces are, हमें फोर्सेस का मैग्नीट्यूड निकालना है। आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आएगा, आपको दिख रहा होगा। तो चलिए करते हैं सॉल्व। तो हमारे पास कह रहा कि मान लीजिए जो हमारे पास है, suppose let smaller force is equal to B, the larger is equal to A, and इसका जो रिजल्टेंट है, रिजल्टेंट क्या है, ये सी। ये हमने लेट कर लिया, ठीक है, हमने लेट कर लिया, let us. और यहाँ पे डाटा के गिवन है कि magnitude of A plus magnitude of B is equal to कितना है, 18, और जो रिजल्टेंट है सी उसका मैग्नीट्यूड कितना है, 12। ओके, और हम सब जानते हैं कि ये केस कब किसका है, ए बी डी या ए बी सी आपके पास जो है ये क्या है, आ, ये सब format of like right angle triangle है ना, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल है। तो हमारे पास जो वी वेक्टर होगा लाइक हाइपोटेनियस बी क्या है आपके पास, आ, बेस, ए आपके पास हाइपोटेनियस के अराउंड जो होगा, ठीक है। तो चलिए एक हमारे पास इक्वेशन बनती है, हम सब जानते हैं कि A plus B is equal to eighteen, क्योंकि ये गिवन है मैग्नीट्यूड, पहला इक्वेशन हमने बना लिया। ओके, अब दूसरा क्या करते हैं, हम राइट एंगल ट्रायंगल से थोड़ा सा एक इक्वेशन जानते हैं, पाइथागोरस ए स्क्वायर, इसको लिख सकते हैं, ये जो परपेंडिकुलर ये हाइपोटेनियस है, ए आपका हाइपोटेनियस है, तो हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल टू बेस का स्क्वायर प्लस अदर साइड का स्क्वायर, तो बी को इधर लाते हैं, A square minus B square is equal to C square. तो इसको हम, आ, simply A square minus B square क्या होता है, ए प्लस बी और एक ब्रैकेट में A minus B is equal to C कितना है, सी की वैल्यू हमारे पास है 12, तो 12 का square, A plus B simply यहाँ पे कितना है 18, 18, यानी कि A minus B is equal to twelve to, uh, twelve ज़ा वन फोर्टी फोर, तो ए माइनस बी आपके पास कितना आएगा वन फोर्टी फोर बाई एटीन, यानी कि 8 आपके पास आ जाएगा ए माइनस बी। ये इक्वेशन नंबर 2, हमारे पास दो इक्वेशन है, A plus B is equal to eighteen और A minus B is equal to eight. Equation 1 equation 2 solve करते हैं, two A is equal to, आ, कितना आएगा हमारे पास 26, तो ए इज इक्वल टू 13, और यहाँ पे पुट करिए तो A plus B is equal to eighteen में हमने पुट किया, ए को कितना 13, 13 plus B is equal to eighteen, B is equal to 5। तो क्या आया आपके पास, आपके पास ए आया 13 न्यूटन और बी आया 5 newton. So answer is B. I hope आपको समझ में आया होगा।
ओके, हाँ जी, तो चलिए तीसरा क्वेश्चन करते हैं। तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास, when forces F1, F2, F3 are acting on a particle of mass m such that F2 and F3 are mutually perpendicular, then the particle remains stationary. If the force F1 is now removed, then the acceleration of particle क्या होगा? हमें acceleration of particle निकालना है, तो चलिए करते हैं सॉल्व। देखिए हमारे पास कह रहा है कि आ, कहीं ना कहीं एक सिनेरियो बन रहा है, एक पार्टिकल इस पर तीन Force लग रहे हैं, जो F2 और F3 आपका परपेंडिकुलर मान लीजिए ऐसे करके, और F1 आपका ये है, तो F2 F3 या F1 जो आपका ये परपेंडिकुलर एक सिनेरियो बन रहा, कह रहा कि हमने एक Force को क्या कर दिया, रिमूव कर दिया, तो क्या होगा? तो हम सब जानते हैं कि जो पार्टिकल है वो रिमेन स्टेशनरी है, पार्टिकल रिमेन्स स्टेशनरी कब? इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है कि रिजल्टेंट Force क्या होना चाहिए, the resultant force is zero, है ना। क्यों? क्योंकि F1 plus F2 plus F3 must be equal to zero, क्योंकि ये स्टेशनरी है। ओके, तो इसको हम लिख सकते हैं simply F1 is equal to minus F2 plus F3। Okay, अब हमने क्या किया, हमने F1 को रिमूव कर दिया, F1 आपका रिमूव हो गया, तो क्या बचा, then only two force, only कौन कौन से Force हैं, टू Force कौन से, F2 and F3 act कर रहे हैं, ठीक है। तो हमारे पास जो रिजल्टेंट होगा क्या, रिजल्टेंट का मतलब ये हमारे पास जो F1 आया, रिजल्टेंट जो हमारे पास मूव करेगा, मूविंग Force F1 है, तो हम सब जानते हैं acceleration क्या होता है, टोटल Force अपॉन में मास, तो मास तो m ही था, Force कौन सा रिमूव हुआ है, F1 अपॉन में m, F1 by m, this is the answer. I hope आपको समझ में आएगा। Okay, thank you.